श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण।
So hey guys, welcome to my YouTube channel. तो गाइज अभी जो आपने वीडियो की स्टार्टिंग में प्रीव्यू देखा है, तो गाइज आज की इस वीडियो में हम जन्माष्टमी स्टेटस बनाने वाले हैं। सो गाइज सबसे पहले आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं। तो फाइनली गाइज आज की इस वीडियो में अगर आप भी कुछ इस तरह का जन्माष्टमी के ऊपर में गाइज स्टेटस बनाना चाहते हो तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक ज़रूर देखते रहना। सो गाइज सबसे पहले यहाँ पे अलाइट मोशन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके पास अलाइट मोशन एप्लीकेशन नहीं है तो इसको सिंपली आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो इसका लिंक आपको मेरे Telegram चैनल पे भी मिल जाएगा। तो Telegram का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली आप जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गाइस एक बीट मार्क प्रोजेक्ट और एक प्रीसेट का लिंक मिल जाएगा और इन दोनों का XML file भी मिल जाएगा, ठीक है। और इमेजेस है मैं अपने Telegram पे शेयर कर दूंगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। Then का जितने भी मटेरियल्स मैंने इस वीडियो के एडिटिंग के लिए यूज किया है सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो सिंपली आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको हमारी टेम्पलेट मटेरियल्स या बीटमार्क प्रोजेक्ट को डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रहा है तो गाइस उसके ऊपर भी एक वीडियो बना रखा हूँ कि मेरे मटेरियल्स को कैसे डाउनलोड करते हैं, तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाकर उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बीटमार्क प्रोजेक्ट को इंपोर्ट कर लेना है, तो यहाँ पर बीटमार्क प्रोजेक्ट के लिंक पे क्लिक कर लेना और कोई भी ब्राउजर को सिलेक्ट कर लेना, ये ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट कर देगा अलाइट मोशन में। तो यहाँ पे इंपोर्ट की ऑप्शन में क्लिक कर लेना होगा। अब जैसे इंपोर्ट की ऑप्शन में क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा प्रोजेक्ट, ओके, जिसमें आपको सॉन्ग भी मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप XML file को इंपोर्ट करोगे तो ये सॉन्ग डिलीट हो जाएगा, तो सॉन्ग का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मेरे Telegram पे भी मिल जाएगा, तो जाकर डाउनलोड कर लेना और सॉन्ग को एक्सट्रैक्ट कर लेना, ठीक है। सो गाइस सबसे पहले इधर अपनी इमेज को एक ऐड करना है, तो प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आकर गाइस सिंपली गैलरी में आ जाते हैं और गैलरी से गाइस यहाँ पर हम अपनी इमेज को ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस सिंपली हम इमेज को ऐड कर लेते हैं। तो गाइस अपने अकॉर्डिंग आपको जो अच्छा लग रहा है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इमेज को ऐड कर सकते हो। मैं इसे यहाँ पे ऐड कर लूँगा। मोबाइल ट्रांसफ़र में आकर थर्ड ऑप्शन में क्लिक करके जूम आउट कर लेंगे। थोड़ा सा गाइस आपको इस इमेज को बस शो करना है, यानी कि ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। और इस इमेज की ड्यूरेशन को हमने क्या करना है, यहाँ तक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ तक हम कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में गाइस फिर से हमने क्या करना है, यहाँ पे स्टार्टिंग में आ जाना है। स्टार्टिंग में आने के बाद प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आ जाना है। Then guys यहाँ पर आपको एक टैक्स वाली PNG मिल जाएगी जन्माष्टमी वाली। तो सिंपली गाइस आपने ये जन्माष्टमी वाली टैक्स वाली PNG को यहाँ पे ऐड कर लेना, ठीक है। यहाँ पर देखो मूव एंड ट्रांसफर में आकर थर्ड ऑप्शन में क्लिक करके हमने यहाँ पे बीच में रखना है, ठीक है। और ये जो ऊपर जो है गाइस हमने इमेज जो ऐड किया ये भी बीच थोड़ा सा ऊपर करके रखना है ताकि अच्छे से शो हो जाए। तो मैंने कुछ इस तरह से यहाँ पर रख दिया है, ठीक है। और इमेज को थोड़ा सा मैं यहाँ पर ऐसे करके फिक्स कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर करने के बाद में गाइस ड्यूरेशन को यहाँ पर हम यहाँ तक कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ तक करने के बाद में गाइस क्या करना है आपको, इधर जितने भी आपको बीट मार्क दिख रहा है ना, इन सभी में फ़ोटोज़ को ऐड करना है। तो उसके लिए प्लस पे क्लिक कर लेना, मीडिया के ऑप्शन में आ जाना। Then guys यहाँ पर फिर से हम गैलरी में आ जाते हैं, ठीक है। और गैलरी से गाइस यहाँ पर हम इमेज को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ऐड कर लेता हूँ। मूव एंड ट्रांसफर में आकर थोड़ा ऑप्शन में क्लिक करके जूम कर लेना गाइस, और कुछ इस तरह से यहाँ पर हमने फ़ोटोज़ को ऐड कर लेना होगा, ठीक है। और इधर जो कि एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेना। फिर प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आके नेक्स्ट इमेजेस को ऐड कर लेना और फुल स्क्रीन करके एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेना। फिर से गाइस नेक्स्ट इमेजेस को आपको कुछ इस तरह से ऐड कर लेना और फिर से फुल स्क्रीन करके एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेना। फिर पे प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आ जाना। फिर से गाइस कुछ इस तरह से नेक्स्ट इमेजेस को ऐड कर लेना और गाइस आपको कुछ इस तरह से फुल स्क्रीन कर लेना और एक्स्ट्रा पार्ट को इमेज को एक्स्ट्रा पार्ट जो होता है गाइस यहाँ पे कट कर देना होगा। देखो कुछ इस तरह से इधर आ जाना और इधर के एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर देना, फिर प्लस पे क्लिक कर लेना। तो गाइस कुछ इस तरह से स्टेप बाय स्टेप हमने स्टार्टिंग में जो है टैक्स वाली PNG ऐड कर लेना है और एक इमेज ऐड कर लेना है, ठीक है। और कुछ इस तरह से गाइस आपको वीडियो की एंड तक एक एक करके इमेज को यहाँ पे ऐड करते हुए चले आना है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर थोड़ी सी वीट ज़्यादा है तो गाइस टाइम लग जाएगी, इसलिए यहाँ पर मैं फिर भी गाइस यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आ जाता हूँ और थोड़ा सा गाइस यहाँ पर मैं फास्ट करके इमेज को ऐड कर लेता हूँ गाइस, ओके। तो यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं गाइस, देखो कुछ इस तरह से फुल स्क्रीन करके एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेना। सो गाइस इधर भी ऐड कर लेना है, देखो कुछ इस तरह से, ओके। और ऐड करने के बाद में गाइस यहाँ पे इधर भी ऐड कर लेता हूँ मैं थोड़ा सा गाइस यहाँ पर मैं फास्ट कर लेता हूँ, इधर भी क्लिक करके ऐड कर लेंगे। जस्ट गाइस इधर भी मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो गाइस बहुत सारे यहाँ पे अलग अलग जगह पे इमेज रखा हूँ मैंने डाउनलोड करके, और सभी इमेज को आप मेरे Telegram चैनल से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। Telegram पर मैं सभी इमेज को शेयर कर दूंगा। तो गाइस सिंपली यहाँ पर मैंने फुल स्क्रीन कर दिया है सभी इमेजेस को। अब थोड़ी सी इमेजेस बच चुका है तो गाइस हम इसे भी कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक एंड में गाइस इधर भी क्लिक कर लेता हूँ मैं और ऐड कर लेते हैं। तो बस आपको वीडियो की एंड तक गाइस एक एक करके इमेज को ऐड कर लेना, जैसे मैंने आपको बताया बिल्कुल आपको सेम वैसे ही कर लेना है, ठीक है। बस गाइस आपको कुछ इस तरह से वीडियो की एंड तक एक एक करके इमेज को अपनी ऐड कर लेना होगा। सो गाइस यहाँ पर इमेज को ऐड करने के बाद में अब यहाँ पर हमने क्या करना है, प्रीसेट को इंपोर्ट कर लेना होगा अलाइट मोशन एप्लीकेशन में, जैसे अभी हमने इंपोर्ट किया था बीट मार्क प्रोजेक्ट को। ओके, तो मैंने गाइस इंपोर्ट करके रखा हुआ है, तो अगर आपने नहीं किया तो इंपोर्ट कर लीजिएगा। बैक होकर प्रोजेक्ट के ऑप्शन में आके प्रीसेट में आ जाऊंगा। देखो प्रीसेट में आने के बाद मैंने सबसे पहले तो यहाँ पर दो इफेक्ट मिल जाएगा। उसके बाद में गाइस यहाँ पे इधर भी इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर जो ऊपर जो इफेक्ट है ना लिरिक्स वाला, इसको क्लिक करके इफेक्ट में आकर थ्री डॉट पे आकर कॉपी इफेक्ट कर लेना। देन उसी बीट मार्क प्रोजेक्ट में आ जाना। अब जो हमारी लिरिक्स है इसको टैप कर लेना यहाँ पे और इफेक्ट में आकर थ्री डॉट पे आकर पेस्ट कर लेना। लिरिक्स मतलब कि गाइस यहाँ पर जो हमारी टैक्स वाली PNG है, श्री कृष्ण जन्माष्टमी जो लिखा हुआ है, ठीक है। फिर से बैक होकर हम यहाँ पर प्रीसेट में आके अब जो इमेजेस वाली इस इमेजेस वाली इफेक्ट है इसको सिलेक्ट कर लेना। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट कर लीजिएगा। देन उसी बीट मार्क प्रोजेक्ट में आ जाएंगे। अब इमेजेस पे भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आकर थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट कर लेंगे। ओके गाइज, अब यहाँ पे देखो टैक्स की जो बैकग्राउंड में है ना येलो कलर दिख रहा है, तो क्लिक कर लेना। इफेक्ट में आके ये शेडो वाली जो ऑप्शन है इसको क्लिक कर लेना। अब जैसे ही कलर के ऑप्शन में क्लिक करोगे जो भी कलर आपको ऐड करना है अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। यहाँ पर मैं गाइज वाइट ही किया था, सॉरी वो येलो किया था, येलो कर लेता हूँ। आप अपने हिसाब से जो अच्छा लगता है कर सकते हो। ओके, अब इधर आना, इधर प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आके गाइस सिंपली यहाँ पर मैं गैलरी में आ जाता हूँ। ओके, और गैलरी से गाइस यहाँ से एक टेम्पलेट को ऐड कर लेना है, ठीक है। तो गाइस इस टेम्पलेट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो सिंपली आप इस टेम्पलेट को ऐड कर सकते हो। ओके, तो सिंपली गाइस यहाँ पर मैं पहले इस टेम्पलेट को ढूंढ लेता हूँ, तो ये वाला है, तो ऐड कर लेते हैं। और ऐड करने के बाद में टेम्पलेट को क्लिक करके ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में आके लाइटन में आके स्क्रीन की ऑप्शन को इनेबल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ तक गाइस रखना है, बाकी एक्स्ट्रा पार्ट इधर की कट कर देना होगा। ओके, सो गाइस आप फिर से बैक हो जाएंगे और प्रीसेट में आ जाना। अब जैसे प्रीसेट में आएंगे तो गाइस कुछ इस तरह से आगे की तरफ आओगे तो एक फ्लिकर वाली इफेक्ट मिल जाएगा, तो क्लिक कर लेना। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर गाइस उसी बीट मार्क प्रोजेक्ट में आ जाना और यहाँ पे ये जो फ्लिकर की जो इफेक्ट हमने कॉपी किया था तो इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट कर लेना, ठीक है। ब्लिंक वाली है गाइस यहाँ पर देखो कुछ इस तरह से, ठीक है। अब फिर से बैक होकर दोबारा प्रीसेट में आ जाना और आगे की तरफ आ जाना गाइस। अभी देखो सबसे पहले तो यहाँ पर एक ये वाला फोटो मिलेगा, तो क्लिक कर लेंगे। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट करके उसी बीट मार्क प्रोजेक्ट में आ जाना होगा। और यहाँ पर चार पांच फोटो जो गाइस यहाँ पर जिसकी ड्यूरेशन बहुत कम है ना, क्लिक कर लेना। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट कर लेना। इधर पे क्लिक करके इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट कर लेना।
इधर भी क्लिक करके इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट कर लेना, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इस वाले पे लगा लेना। अभी बैक होकर दोबारा हमने प्रीसेट में आ जाना। अब यहाँ पे दो इफेक्ट और एंड में दिखेगा, सबसे पहले ये और यहाँ पे लास्ट में, तो इसको क्लिक कर लेना। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट कर लेंगे। देन इसी बीट मार्क प्रोजेक्ट में हमने आ जाना है। अब यहाँ पे गाइज एक इस फोटो पे क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना, फिर से एक फोटो को छोड़ के इस फोटो पे क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना, फिर से एक फोटो को छोड़ के इस वाले फोटोज पे क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना, फिर से एक फोटो को छोड़ के इस फोटोज को क्लिक कर लेना और इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट पे क्लिक कर लेना। अब वीडियो के एंड में आ जाना। वीडियो की एंड में आने के बाद में गाइज सारे पे इफेक्ट लगा लेना। अब यहाँ पे सॉरी लिरिक्स की, सॉरी गाइज आप पता नहीं क्या बोल रहा हूँ, प्रीसेट में आ जाना है, ठीक है। प्रीसेट की एंड में आना, तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरह से ये वाला जो इफेक्ट मिलेगा, क्लिक कर लेना। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट करके उसी बीट मार्क प्रोजेक्ट में आ जाना। अब जो एक एक फोटो हमने छोड़ा था ना गाइज, अब आपको उन सभी एक एक फोटोज़ को क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट इफेक्ट कर लेना, ठीक है। सो गाइज कुछ इस तरह से आपने यहाँ पे वीडियो के एंड तक एक एक करके इफेक्ट को लगा लेना है। सो फाइनली अब जो हमारी वीडियो है गाइज बन के रेडी हो चुकी है। गाइज अगर आपको ऐसे अच्छा लगता है तो ऐसे रख सकते हो, नहीं तो सिंपली गाइज यहाँ पर हम अपनी एक एच डी आर इफेक्ट को लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर एक हमने यहाँ पे पी एन जी को ऐड करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे गाइज, यहाँ से हमने प्लस पे क्लिक कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर गाइज पहले प्लस पे क्लिक कर लेंगे, एक शेप को ऐड करके थ्री डॉट पे आके फील कंपोजिशन एरिया पे क्लिक करके ड्यूरेशन को एंड तक कर लेना। अब कलर एंड फील के ऑप्शन में आके इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद इसको ऐसे करके ऐसे करके नीचे की तरफ कर लेना, ठीक है। अब आपको वाइट पे क्लिक कर लेना और ब्लैक कर लेना, ब्लैक को क्लिक करके वाइट कर लेना, ठीक है। और इसको थोड़ा सा हमने ऊपर रखना है क्योंकि हमें इसके ऊपर पीएनजी ऐड करना है। बैक हो जाएंगे, ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग एंड ओपासिटी में आके डार्किंग में आके मल्टीप्लाई को क्लिक कर लेना, ठीक है। तो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आ जाएंगे और यहाँ पर गाइस हम एक पीएनजी को हम ऐड कर लेते हैं। तो गाइस जस्ट वेट, यहाँ पर पीएनजी को हम ऐड कर लेते हैं। तो गाइस ये वाला पीएनजी है तो सिंपली यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे और मूव एंड ट्रांसफर में आके गाइस जूम आउट कर लेना और यहाँ पर हमने फिक्स करके रख लेना। अब ड्यूरेशन को वीडियो की एंड तक कर लेना गाइस यहाँ तक। सो फाइनली अब हमारी वीडियो बन के रेडी हो चुकी है। तो बैक हो जाएंगे और प्रीसेट में आ जाना। ऊपर आपको चार इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है, चार आर जी बी इफेक्ट। तो यहाँ पर चारों पर एक एक करके सिलेक्ट करके और प्लस पे क्लिक करके कॉपी फोर लेयर करके बैक होके बीट मार्क प्रोजेक्ट में आ जाना। अब गाइस यहाँ पर देखो हमने क्या करना है, जहाँ से फोटो हमारी प्ले हो जाएगी यहाँ से प्लस पे क्लिक करके पेस्ट फोर लेयर कर देना, ठीक है। तो देखो गाइस कुछ इस तरह का स्टेटस ने आप भी बहुत आसानी से बना सकते हो।
सो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फाइनली गाइज यहाँ पर अब इस वीडियो को गैलरी में सेव करना है तो यहाँ पर इस ऑप्शन में क्लिक कर लेना है, then export पे क्लिक करके वीडियो को गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। तो गाइज मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।